नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE में आपका स्वागत है। मैं आकाश कुमार आज लेकर आया हूँ आपके लिए एक नई वीडियो, जिसमें हम बात करेंगे भारतीय दंड संहिता 1860 की, जिसमें हम अध्याय दो साधारण स्पष्टीकरण चैप्टर टू जनरल एक्सप्लेनेशन के बारे में बात करेंगे, जो धारा छः से लेकर धारा 52 तक, बावन का तक है। <clears throat> तो दोस्तों बात करते हैं साधारण स्पष्टीकरण अध्याय दो। तो चलिए दोस्तों प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो। अध्याय दो के अंतर्गत साधारण स्पष्टीकरण दिया गया है। धारा छः कहती है, संहिता में की परिभाषाओं का अपवादों के अध्ययन समझा जाना। इस संहिता में सर्वत्र अपराध की हर परिभाषा, हर दंड उपबंध और हर ऐसी परिभाषा या दंड उपबंध का हर दृष्टांत साधारण अपवाद शीर्षक वाले अध्याय में अंतर्विष्ट अपवादों के अध्ययन समझा जाएगा, चाहे उन अपवादों को ऐसी परिभाषा, दंड, उपबंध या दृष्टांत में दोहराया गया हो या न दोहराया गया हो। दृष्टांत के अंतर्गत इस संहिता की वे धाराएँ जिनमें अपराधों की परिभाषाएँ अंतर्विष्ट हैं, यह अभिव्यक्त नहीं करती कि सात वर्ष से कम आयु का शिशु ऐसे अपराध नहीं कर सकता, किंतु परिभाषाएँ उस साधारण अपवाद के अधीन समझी जा, जानी है जिस जिसमें यह उप उपबंधित है कि कोई बात जो सात वर्ष से कम आयु के शिशु द्वारा की गई की जाती है अपराध नहीं है। पॉइंट नंबर खा कहता है का एक अपराध ऑफिसर वारंट के बिना या को जिसने हत्या की है पकड़ लेता है। यहाँ का सदोष परिरोध के अपराध का दोषी नहीं है, क्योंकि वह या को पकड़ने के लिए विधि द्वारा आबद्ध था और इसलिए यह मामला उस साधारण अपवाद के अंतर्गत आ जाता है जिसमें यह उपबंधित है कि कोई बात अपराध नहीं है जो किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाए जो उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध हो। धारा सात के बारे में, धारा सात कहती है एक बार स्पष्टीकरण पद का भाव हर पद जिसका स्पष्टीकरण इस संहिता के किसी भाग में किया गया है, इस संहिता के हर भाग में उस स्पष्टीकरण के अनुरूप ही प्रयोग किया गया है। धारा आठ कहती है लिंग पुल्लिंग वाचक शब्द जहाँ प्रयोग किए गए हैं वे हर व्यक्ति के बारे में लोग लागू हुए, चाहे नर हो या नारी। धारा नौ धारा नौ वचन को परिभाषित करती है, जब तक कि संदर्भ से तत्प्रतिकूल प्रतीत ना हो। एक वचन द्योतक शब्दों के अंतर्गत बहुवचन आता है और बहुवचन द्योतक शब्दों के अंतर्गत एक वचन आता है।
धारा दस धारा दस पुरुष और स्त्री को परिभाषित करता है। पुरुष शब्द किसी भी आयु के मानव नर का द्योतक है और स्त्री शब्द किसी भी आयु की नारी का द्योतक है। धारा ग्यारह धारा ग्यारह व्यक्ति को परिभाषित करता है। कोई भी कंपनी या संगम या व्यक्ति निकाय, चाहे वह निगमित हो या नहीं, व्यक्ति शब्द के अंतर्गत आता है। धारा बारह धारा बारह लोक को परिभाषित करता है। लोक का कोई धारा बारह लोक लोक का कोई भी वर्ग या कोई भी समुदाय लोक शब्द के अंतर्गत आता है। धारा तेरह धारा तेरह में क्वीन की परिभाषा दी गई थी, जो विधि अनुकूलन आदेश 1950 द्वारा निरसित कर दी गई। धारा चौदह धारा चौदह सरकार का सेवक को परिभाषित करता है। सरकार का सेवक से तात्पर्य शब्द सरकार के प्राधिकार के द्वारा या अधीन भारत के भीतर उस रूप में बने रहने दिए गए, नियुक्त किए गए या नियोजित किए गए किसी भी ऑफिसर या सेवक के द्योतक हैं। धारा पंद्रह, ब्रिटिश इंडिया की परिभाषा विधि अनुकूल आदेश उन्नीस सौ सैंतीस द्वारा निर्देशित कर दी गई। धारा सोलह, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की परिभाषा विधि अनुकूलन आदेश उन्नीस सौ सैंतीस द्वारा निर्देशित कर दी गई। धारा सत्रह में सरकार को परिभाषित किया गया है। सरकार शब्द केंद्रीय सरकार या किसी राज्य सर, किसी राज्य की सरकार का द्योतक है। सरकार का सेवक है। भारत के भीतर उस रूप में बने रहने दिए, नियुक्त किए गए या नियोजित किए गए किसी भी ऑफिसर का या सेवक के द्योतक हैं। धारा पंद्रह, धारा सत्रह सरकार सरकार शब्द केंद्रीय सरकार या किसी सर, किसी राज्य की सरकार का द्योतक है। धारा अठारह में भारत को परिभाषित किया गया है। धारा अठारह भारत से जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय भारत का राज्य क्षेत्र अभिप्रेत था, लेकिन 9 दिसंबर सन 2019 द्वारा भारत की संविधान संशोधन 104 द्वारा भारत के अंतर्गत भी भारत, संपूर्ण भारत जम्मू कश्मीर राज्य को भी शामिल कर लिया गया है और संपूर्ण भारत वर्ष को क्षेत्र से अभिप्रेत है। धारा उन्नीस धारा उन्नीस में न्यायाधीश न्यायाधीश को परिभाषित किया गया है। न्यायाधीश शब्द न केवल हर व्यक्ति, हर ऐसे व्यक्ति का द्योतक है जो पद रूप से न्यायाधीश अभि, अभिहित हो, किंतु उस हर व्यक्ति का भी द्योतक है जो किसी विधि कार्यवाही में, चाहे वह सिविल हो या दांडिक, अंतिम निर्णय या ऐसा निर्णय जो उसके विरुद्ध अपील ना होने पर अंतिम हो जाए, या ऐसा निर्णय जो किसी अन्य प्राधिकारी द्वारा पुष्ट किए जाने पर अंतिम हो जाए, देने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो, अथवा।
जो उस व्यक्ति निकाय में से एक हो जो व्यक्ति निकाय ऐसा निर्णय देने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो। दृष्टांत का कहता है, सन अठारह सौ उनसठ के अधिनियम दस के अधीन किसी वाद में अधिकारिता का प्रयोग करने वाला कट्टर न्यायाधीश है। पॉइंट नंबर खा कहता है, किसी आरोप के संबंध में जिसके लिए उसे जुर्माना या कारावास का दंड देने की शक्ति प्राप्त है, चाहे उसकी अपील होती हो या ना होती हो, अधिकारिता का प्रयोग करने वाला मजिस्ट्रेट न्यायाधीश है। पॉइंट नंबर का मद्रास संहिता की सन 1816 के विनियमन सात के अधीन वादों का विचारण करने की और अवधारण करने की शक्ति रखने वाली पंचायत का सदस्य न्यायाधीश है। पॉइंट नंबर घ, किसी आरोप के संबंध में, किसी आरोप के संबंध में जिनके जिनके लिए उसे केवल अन्य न्यायालय को विचारणार्थ सुपुर्द करने की शक्ति प्राप्त है, अधिका, अधिकारिता अधिकारिता का प्रयोग करने वाला मजिस्ट्रेट न्यायाधीश नहीं है। बात करते हैं धारा बीस की। धारा बीस में न्यायालय को परिभाषित किया गया है। न्यायालय से तात्पर्य है, न्यायालय शब्द उस न्यायाधीश का जिसे अकेले ही कोई न्यायिकता कार्य करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो, या उस न्यायाधीश निकाय का जिसे एक निकाय के रूप में न्यायिकता कार्य करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो, जबकि ऐसा न्यायाधीश या न्यायाधीश निकाय न्यायिकता कार्य कर रहा हो, द्योतक है। दृष्टांत, मद्रास संहिता के सन 1816 के विनियमन सात के अधीन कार्य करने वाली पंचायत जिसे वादों का विचारण करने और अवधारण करने की शक्ति प्राप्त है, न्यायालय है। धारा इक्कीस धारा इक्कीस लोक सेवक को परिभाषित करता है। लोक सेवक शब्द से, शब्द उस व्यक्ति का द्योतक है जो एतस्मिन पश्चात निम्नतम वर्णनों से किसी में आता है, अर्थात पहला विधि अनुकूलन आदेश 1950 द्वारा निरसित कर दिया गया। दूसरा, भारत की सेना, नौसेना या वायुसेना का हर आयुक्त ऑफिसर हो। तीसरा, हर न्यायाधीश जिसके अंतर्गत ऐसा कोई भी व्यक्ति आता है जो किसी न्याय निर्णायक कृत्यों का चाहे स्वयं या व्यक्तियों के किसी निकाय के सदस्य के रूप में निर्वहन करने के लिए विधि द्वारा सशक्त किया गया हो। चौथा, न्यायालय का हर ऑफिसर जिसके अंतर्गत समापक, रिसीवर या कमिश्नर आता है, जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह किसी, वह विधि या तथ्य के किसी मामले में अन्वेषण या रिपोर्ट करे या कोई दस्तावेज बनाए, अधिप्रमाणीकृत करे या रखे या किसी संपत्ति का भार संभाले या उस संपत्ति का बयान करे या किसी न्यायिक आदेशिका का निष्पादन करे या कोई शपथ ग्रहण कराए या निर्वचन करे या न्यायालय में व्यवस्था बनाए रखे और हर व्यक्ति जिसे ऐसे कर्तव्यों में से किन्हीं का पालन करने का प्राधिकार न्यायालय द्वारा विशेष रूप से दिया गया हो। पांचवा, किसी न्यायालय या लोक सेवक की सहायता करने वाला हर जूरी सदस्य, पंचायत नवीनीकरण सलाहकार, असेसर या पंचायत का सदस्य। छठा, हर मध्यस्थ या अन्य व्यक्ति जिसको किसी न्यायालय द्वारा या किसी अन्य सक्षम लोक प्राधिकारी द्वारा कोई मामला या विषय विनिश्चय या रिपोर्ट के लिए निर्देशित कर किया गया हो। सातवां, हर व्यक्ति जो किसी पद, किसी ऐसे पद को धारण करता हो जिसके आधार से वह किसी व्यक्ति को परिरोध में करने या रखने के लिए सशक्त हो। आठवां, सरकार का हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह अपराधों का निवारण कर अपराधों की इत्तला दे, अपराधियों को न्याय के लिए उपस्थित करे या लोक के स्वास्थ्य, क्षेम या सुविधा की संरक्षा करे। Thank you. नौवा, हर नौवा, हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह सरकार की ओर से किसी संपत्ति को ग्रहण करे, प्राप्त करे, रखे या व्यय करे या सरकार की ओर से कोई सर्वेक्षण, निर्धारण या संविदा करे या किसी राजस्व आदेशिका का निष्पादन करे या सरकार के धन संबंधी हितों के हितों पर प्रभाव डालने वाले किसी मामले में अन्वेषण या रिपोर्ट करे या सरकार के धन संबंधी हितों से संबंधित किसी दस्तावेज़ को बनाए, अधिप्रमाणित करे या रखे या सरकार के धन संबंधी हितों की संरक्षा के लिए किसी विधि के व्यतिक्रम को रोके। दसवां, हर ऑफिसर जिसका ऐसे ऑफिसर के नाते यह कर्तव्य हो कि वह किसी ग्राम, नगर या ज़िले की किसी धर्मनिरपेक्ष सामान्य प्रयोजन के लिए किसी संपत्ति को ग्रहण करे, प्राप्त करे, रखे या व्ययन करे, कोई सर्वेक्षण या निर्धारण करे या कोई रेट या कर उद्घृत करे या किसी ग्राम, नगर या ज़िले के लोगों के अधिकारों के अभिनिश्चयन के लिए कोई दस्तावेज़ बनाए, अधिप्रमाणित अधिप्रमाणीकृत करे या रखे। ग्यारहवा, निर्वाचन अधिकारी हर व्यक्ति जो कोई ऐसा पद धारण करता हो जिसके आधार से वह निर्वाचक नामावली तैयार करने, प्रकाशित करने, बनाए रखने या पुनरीक्षित करने के लिए या निर्वाचन या निर्वाचन के लिए किसी भाग को संचालित करे, करने के लिए सशक्त हो। बारहवा, हर व्यक्ति जो पॉइंट नंबर एक कहता है सरकार की सेवा का वेतन, सरकार की सेवा या वेतन में हो या किसी लोक कर्तव्य के पालन के लिए सरकार से फीस या कमीशन के रूप में पारिश्रमिक पारिश्रमिक पाता हो। खा कहता है स्थानीय प्राधिकारी अथवा केंद्र, प्रांत या राज्य के अधिनियम के द्वारा या अधीन स्थापित निगम की अथवा कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन का एक की धारा छः सौ सत्रह में यथा परिभाषित सरकारी कंपनी की सेवा का या वेतन में हो। Thank you. नगर पालिका आयुक्त, लोक सेवक आदि होते हैं।